Hello everyone, welcome back to the Ideal Expert channel. तो प्रीवियस वीडियो में हमने फूड एक्टिविटी को क्रिएट किए थे, टिप्स एंड डाइट के जो आपको दिखाई दे रहा है स्क्रीनशॉट में, इस एक्टिविटी को हमने क्रिएट किए थे। अभी हम इस वीडियो में हम इसको क्रिएट करने वाले जो फूड डिटेल एक्टिविटी दिखाई दे रही है आपको, इसको हम क्रिएट करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम प्रोजेक्ट में आ जाते हैं एंड अपने जो लेआउट फाइल दिखाई दे रहा है आपको डिटेल्स एक्टिविटी का, हमें इसको ओपन करना होगा। तो जो फूड डिटेल्स एक्टिविटी आपको दिखाई दे रही है, मैं इसको ओपन कर देता हूँ एंड हमें यहाँ पे कोड को एंटर करना होगा। तो हमें सबसे पहले जो कंस्टिट्यूएंट लेआउट दिखाई दे रहा है आपको चेंज करना होगा इसको रिलेटिव लेआउट में। तो मैं चेंज कर देता हूँ रिलेटिव लेआउट में एंड आपको यहाँ से बैकग्राउंड को चूज़ करना होगा, क्योंकि जो आपको स्क्रीनशॉट में दिखाई देगा बैकग्राउंड आपको वाइट दिखाई देगा जो पीछे में दिखाई दे रहा है। तो मैं इसको बैकग्राउंड दे देता हूँ वाइट हैश एंड आपको यहाँ से लीनियर लेआउट यूज़ करना है, तो मैं लीनियर लेआउट को यूज़ करता हूँ। आपको विड्थ एंड हाइट, पहले विड्थ तो आपको मैच पेरेंट देना है एंड हाइट आपको रैप कंटेंट दे देना है। तो आपको यहाँ से आईडी सिलेक्ट कर देनी है, मैं आईडी दे देता हूँ लीनियर के नेम से एंड यहाँ से आपको ओरिएंटेशन दे देना है, मैं ओरिएंटेशन वर्टिकल दे देता हूँ। जैसे हमने एक्टिविटी फूड में क्रिएट किए थे, सेम हमें एक्टिविटी फूड डिटेल्स में भी क्रिएट करना है। ओके, बट आपको ध्यान में रखना है जो हमने यहाँ पे लिस्ट भी यूज़ किए थे, अभी हमें यहाँ पे टेक्स्ट यूज़ करना है। तो मैं क्रिएट कर देता हूँ एक एक करके। ओरिएंटेशन हमने वर्टिकल ले ली है एंड यहाँ से आपको ऐप बार लेआउट यूज़ करना होगा। विड्थ आपको फील्ड पेरेंट दे देनी है एंड हाइट आपको रैप कंटेंट दे देनी है। आपको यहाँ से क्लोज कर देना है ऐप बार लेआउट को एंड इसके अंदर आपको टूल बार को यूज़ करना है। टूल बार की विड्थ आपको फिल पेरेंट देनी है एंड हाइट आपको एक्शन बार का साइज दे देना है। तो मैं क्वेश्चन मार्क एट are जो भी रहेगा उसको आपको दे देना है। मैं एक एक करके फिल कर देता हूँ। तो यहाँ से क्वेश्चन मार्क दे देता हूँ, at R action bar size. Okay, action bar size आप देख सकते हो यहाँ पे विजिबल हो चुका है। अभी मैं एंटर कर देता हूँ एंड लेआउट ग्रेविटी में सेंटर कर देता हूँ, क्योंकि हमें टेक्स्ट सेंटर में चाहिए जो भी हमारी हेडिंग होगी, इसलिए मैं इसको सेंटर कर देता हूँ। ओके, एंड आपको ग्रेविटी भी सेंटर करनी है। बैकग्राउंड हमको कलर प्राइमरी यूज़ करनी है। अभी यहाँ से तो सिलेक्ट हो चुका है बट डिफ़ॉल्ट में दे देता हूँ कलर प्राइमरी एंड यहाँ से आपको क्लोज कर देना अभी, क्योंकि अभी हमारा कम्प्लीटली वर्क हो चुका है। अभी हमें टूल बार के नीचे एक इमेज व्यू को यूज़ करना होगा, तो मैं इमेज व्यू यहाँ से सिलेक्ट कर देता हूँ। इमेज व्यू की हाइट आपको रैप कंटेंट देनी है एंड हाइट भी आपको रैप कंटेंट दे देनी है। स्केल टाइप आपको फिट XY use करना है।
आपको यहाँ पे एरर शो होगा, इसलिए आपको यहाँ से एंटर कर देना है एंड अगेन एंटर करना है। यहाँ पे आपको ऑन क्लिक यूज़ करना है, ठीक है। गो बैक के लिए तो मैं यहाँ पे गो बैक लिख देता हूँ, क्योंकि यहाँ पे एक ऐसी इमेज भी चाहिए कि हम पीछे जा सके प्रीवियस इसमें, तो मैं यहाँ पे गो बैक यूज़ कर देता हूँ। एंड हम यहाँ से सोर्स को सिलेक्ट कर देते हैं, जो भी हमारा सोर्स रहेगा एरो लेफ्ट। तो आप देख सकते हो यहाँ पे विजिबल हो चुका है। एंड यहाँ से आपको क्लोज कर सकते हो। मैं यहाँ से आपको टेक्स्ट भी यूज़ करके बताता हूँ। तो capital T text view, width and height आपको रैप कंटेंट यूज़ करनी है एंड लेआउट ग्रेविटी आपको सेंटर कर देनी है। यहाँ से लेआउट ग्रेविटी सेंटर यूज़ नहीं हो रही, इसलिए आपको यहाँ से कॉपी करना है एंड यहाँ पे पेस्ट करना है। मैं पैडिंग लेफ्ट दे देता हूँ यहाँ से 10.0 dp। Text भी यूज़ कर देता हूँ मैं। यहाँ से आपको कुछ भी सिलेक्ट करना है तो मैं टिप्स एंड डाइट यूज़ कर देता हूँ, क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट जो भी आपका हेडिंग रहेगा वो सिलेक्ट हो जाएगा। तो टिप्स एंड डाइट, बट आप देख सकते हो जो एंड का साइज दिखाई दे रहा है इसमें एरर शो हो रहा है। तो एरर को रिजॉल्व करने के लिए AMP आपको सेमी कॉलम यूज़ करना है। जैसे आप सेमी कॉलम यूज़ करोगे तो आप देख सकते हो आपका एरर रिजॉल्व हो जाएगा। आपको टेक्स्ट कलर यूज़ करना है यहाँ से टेक्स्ट कलर वाइट #FF। मैं यहाँ से टेक्स्ट साइज को भी इंक्रीज कर देता हूँ 20 dp and text style में बोल्ड कर देता हूँ। ओके, सॉरी अभी टेक्स्ट स्टाइल सिलेक्ट नहीं हो रहा है। यहाँ से हमने थोड़ी मिस्टेक कर दी है। आपको टेक्स्ट स्टाइल यहाँ से बोल्ड करना है एंड टेक्स्ट साइज को 20 dp कर देना है। ओके, आप देख सकते हो यहाँ पे अभी हमारा कम्प्लीटली वर्क हो चुका है। मैं इसको क्लोज कर देता हूँ। क्लोज होने के बाद आपको ऐप बार लेआउट के नीचे हमको कोड करना होगा, सॉरी लीनियर लेआउट के नीचे। यहाँ पे हमें स्क्रॉल व्यू यूज़ करना होगा। स्क्रॉल व्यू में आपको बता देता हूँ क्यों यूज़ करना है, क्योंकि आपको यहाँ पे जो टेक्स्ट फॉर्मेट दिखाई देगा ये स्क्रीन के नीचे भी जा सकता है, इसलिए आपको यहाँ पे स्क्रॉल व्यू लगाना होगा। तो मैं यहाँ पे स्क्रॉल व्यू यूज़ कर देता हूँ।
Capital S scroll view and width आपको मैच पेरेंट एंड हाइट भी मैच पेरेंट दे देनी क्योंकि फुल स्क्रीन में आना चाहिए। यहाँ से आपको स्क्रॉल व्यू हमें कहाँ यूज़ करना होगा, तो स्क्रॉल व्यू हमें इस लीनियर लेआउट के नीचे यूज़ करना होगा। तो मैं लेआउट बिलो यूज़ कर देता हूँ, layout below @id linear. Okay, आप देख सकते हो यहाँ पे स्क्रॉल व्यू आ चुका है। अभी मुझे यहाँ से क्लोज करना होगा स्क्रॉल व्यू को एंड यहाँ से आपको टेक्स्ट व्यू को सिलेक्ट करना होगा एंड विड्थ आपको मैच पेरेंट एंड हाइट भी आपको मैच पेरेंट दे देना है, तो मैं दे देता हूँ। एंड मार्जिन टॉप भी आपको यूज़ करनी है, यहाँ से मार्जिन टॉप भी दे देता हूँ मैं यहाँ से 10 dp। आपको यहाँ पे आईडी दे देनी है, तो ID @ID and text, and मैं यहाँ से टेक्स्ट भी दे देता हूँ क्योंकि यहाँ पे कोई भी टेक्स्ट लिखना पड़ेगा हमको। टेक्स्ट ही नेम दे देता हूँ मैं इसका एंड हम टेक्स्ट कलर का यूज़ कर देते हैं। Text colour @android black colour use कर देते हैं हम। एंड टेक्स्ट साइज आपका इंक्रीज करना होगा, text size 18 sp and gravity हम सेंटर कर देते हैं। तो अभी हमारा कम्प्लीटली वर्क हो चुका है। अभी हमें इस टेक्स्ट व्यू को क्लोज करना होगा। तो आप देख सकते हो मैं स्क्रीनशॉट दिखा देता हूँ आपको। यहाँ पे हमारा टूल बार शो होगा एंड यहाँ पे हमारा इमेज व्यू एंड जो भी हमारा टेक्स्ट रहेगा वो यहाँ पे शो होगा। तो फुल इसके जैसे हमने यहाँ पे क्रिएट कर दिया है, बट अभी हमको .java file create करना होगा एक्टिविटी फूड का। मैं चला जाता हूँ एक्टिविटी फूड डिटेल्स में एंड मैं अभी जावा कोड को इम्प्लीमेंट करता हूँ। सबसे पहले हमें टेक्स्ट व्यू को यूज़ करना होगा क्योंकि हमारे डिटेल एक्टिविटी में सिर्फ टेक्स्ट व्यू है। मैं टेक्स्ट व्यू को डिक्लेयर कर देता हूँ, टेक्स्ट व्यू टेक्स्ट व्यू। अभी आपको ऑन क्रिएट मेथड के अंदर में आ जाना है एंड ऑन क्रिएट में आपको टेक्स्ट व्यू यूज़ कर देना है। तो मैं text view is equal to find view by ID declare करने के लिए r.id जो भी आपकी ID है इसको यहाँ से सिलेक्ट कर देना है टेक्स्ट। ओके, एंड यहाँ से आपको सेमी कॉलम से क्लोज करना है। तो यहाँ से आपको स्ट्रिंग यूज़ करना होगा, जो भी हमने स्ट्रिंग में यूज़ किए थे डिटेल स्टोरी में, आपको दिखा देता हूँ मैं एक बार स्ट्रिंग। जो हमने डिटेल स्टोरी में स्ट्रिंग यूज़ किया था यही स्ट्रिंग हमको अभी डिटेल्स में यूज़ करना है, एक्टिविटी डिटेल्स में। String D story is equal to get intent dot get string extra. आपको यहाँ से स्टोरी पास कर देनी है जो हमने फूड एक्टिविटी में स्टोरी को यूज़ किए थे। मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार प्रोजेक्ट में जाके। तो आप देख सकते हो यहाँ पे जो हमने स्टोरी यूज़ की थी वही स्टोरी को हमको हेडिंग में पास करना होगा, इसलिए मैं स्टोरी लिख देता हूँ यहाँ पे। एंड यहाँ से आपको सेमी कॉलम से क्लोज करना होगा। Text view dot set text, जो भी हमारा डिटेल्स एक्टिविटी का रहेगा वो यहाँ से शो हो जाएगा। तो हमें डी स्टोरी को पास करना होगा। अभी आप देख सकते हो अभी हमारा फूड डिटेल्स एक्टिविटी का काम हो चुका है। अभी हमें .xml file में जाना होगा एंड एक यहाँ पे एरर शो हो रहा होगा ऑन क्लिक में, तो हमें यहाँ पे इसको सिलेक्ट करना होगा एंड इस पर अल्ट एंटर प्रेस करना होगा। एंड जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है थर्ड में create go back in food details में, यहाँ पे हमें क्लिक करना होगा। जैसे हम इसमें क्लिक कर देते हैं तो आप देख सकते हो यहाँ पे गो बैक का कोड आ चुका है। तो अभी हमें इसके अंदर कोड लिखना होगा, हमें इंटेंट पास करना होगा, क्योंकि जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे तो हमें फूड एक्टिविटी में जाना होगा। तो मैं यहाँ पे इंटेंट पास कर देता हूँ। Intent is equal to new of intent main activity sorry food details activity dot this comma जिस एक्टिविटी में हमें जाना है food activity dot class and semi colon से इसको क्लोज करना है एंड स्टार्ट एक्टिविटी में इंटेंट पास कर देना है। तो मैं इंटेंट को पास कर देता हूँ एंड हमें यहाँ पे फिनिश कर देना है। मैं यहाँ पे on back press method implement कर देता हूँ। Control O on back press search करना होगा एंड एंटर करना होगा। एंड जो भी हमारा गो बैक पे कोड दिखाई दे रहा है हमें इसको कंट्रोल सी से कॉपी करके ऑन बैक प्रेस मेथड में इम्प्लीमेंट करना होगा। तो मैं इसको इम्प्लीमेंट कर देता हूँ। अभी हमारा कम्प्लीटली वर्क हो चुका है। तो मैं अभी प्रोजेक्ट के साथ मोबाइल डिवाइस को कनेक्ट कर देता हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हो अभी हमारा मोबाइल डिवाइस कनेक्ट हो चुका है। मैं अभी रन ऐप पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे मैं रन ऐप पे क्लिक कर देता हूँ यहाँ पे ग्रेडल बिल्ड स्टार्ट हो चुका है। तो हम ग्रेडल बिल्ड फिनिश होने तक वेट करते हैं। तो आप देख सकते हो यहाँ पे ग्रेडल बिल्ड फिनिश हो चुका है। तो अभी थोड़ी देर में हमारे मोबाइल में ऐप इंस्टॉल हो जाएगा, तो हम वेट करते हैं। इंस्टॉल सक्सेसफुल, यहाँ पे सिंबल भी आ चुका है योगा डेमो ऐप का। तो मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ आपके सामने ऐप इंस्टॉल हो जाएगा या फिर ऐप ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे स्प्लैश स्क्रीन आपको विजिबल हो गई होगी।
इसके बाद में आप देख सकते हो हमने जो कोड किया न्यूट्रिशन और टिप्स के लिए कोड क्रिएट किया, तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। जैसे मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ, जो भी हमारी स्ट्रिंग यहाँ पे देंगी दिखाई देगी आपको टाइटल स्टोरी में, वही आपको हमारे स्क्रीन में दिखाई देंगे। जैसे मैं बिल्ड फॉर मसल्स पे क्लिक कर देता हूँ, हमारे सामने जो भी हमने टेक्स्ट लिखा था डिटेल स्टोरी में, वो टेक्स्ट यहाँ पे विजिबल हो चुका है। तो मैं बैक स्पेस पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे मैं बैक स्पेस पे क्लिक कर देता हूँ, फूड एक्टिविटी में हम रिडायरेक्ट हो गए। अभी मैं सेकंड पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे हम सेकंड पे क्लिक कर देते हैं, जो भी हमने यहाँ पे कोड लिखा था सेकंड में डिटेल स्टोरी में, वो यहाँ पे विजिबल हो चुका है। तो इस तरीके से आप अपने ऐप्स को क्रिएट कर सकते हो। अभी हमारा कम्प्लीटली ऐप्स क्रिएट तो हो चुका है, बट हम नेक्स्ट वीडियो में देखने वाले हैं कि टूल बार को कैसे इंप्लीमेंट कर सकते हैं। तो मैं आपको दिखा देता हूँ मेनू बार को एक बार। मैं आपको डेमो दिखा देता हूँ कि हम क्या देखने वाले हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो ये जो आपको दिखाई दे रहा है ऊपर 3 डॉट हर इसमें दोनों भी एक्टिविटी में, तो नेक्स्ट वीडियो में हम इसी मेनू बार को क्रिएट करने वाले हैं। ओके, तो I hope guys जो भी मैंने ऐप में आपको कोड समझाया वो आपको समझ में आया होगा एंड आपका भी ऐप क्रिएट हो चुका होगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को जल्दी से लाइक कर देना और हमारे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि ऐसे वीडियो सीरीज एंड ऐप से रिलेटेड वीडियो हमारे चैनल पे मिलते रहेंगे। तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके ही जाना। तो मिलते हैं अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।